मेडिकल से जुरी सभी लेटस्ट अब्डेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हैठ टिप्स मेडिकल नौलेज यूट्यूब चैनल को वेलकम दोस्तों हमारी यूट्यूब चनल हैटिपस मेडिकल नो निजमा आपको बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों मैं हूँ हमत और आपके लिए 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 आए हूँ आज की जो कुछिश्चन है वो फीटल इसकल पर आधारीत है कुछ कुछिश्चन आज हम पड़ेगी इसके बाद में हम इसका next part पड़ेगे यानि कम से कम यानि हम cover करना चारा है पूरे फीटल इसकल के कुछिश्चन को तो दोस्तों अगर आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सकाइब कर दीजे आपको एक बटन दिखाए दिरहा हुआ लाल बटन वहा करते हैं उनको और विस्तार से समझते हैं यहां पर कुछिश्चन को कुछा है the structure that separate occipital bone and two parietal bone ठीक है वो कौन सी structure है जो separate करती है किसको occipital bone को and two parietal bone को lemdoidal suture frontal suture coronal suture sagital suture statistical suture तो यहां पर correct answer क्या है यहांपर जो correct answer रहे गापना वा रहे गाँपर यहां पर क्या है यहांपर correct answer अपर that सूच्छ में तो देखको यह यह यहां पर उचल सूचर और इदर ऑने जो साइड मे यहां पर है और यह याँ पर है कौन सा लेंटोईडल सूचर तो पीछे वाली जो प्रण्टल के देते हैं और यह पर अपना जो बीच का सूचर हो गया और इसके बाद में यहां पर आपको बात करें तो यह अपना हो गया मैं आपको इसको समझता हूँ देखो यह यहां पर बात करें तो यहां कर जो सूचर है अपना यह जो सूचर हो गया अपना यहां पर बीच में यह जो सूचर हो गया और यह वाला देखो यह तो हो गया अपना प्रंटल सूचर यह हो गया अपना कोरोनल सूचर कोरोनल सूचर और इसके बाद में यह है अपना सेजिटल सूचर सूचर और यह होगा अपना लेमडोड लेमडोडल सूचर लेमडोडल लेमडोडल सूचर तेक है यह होगा अपना लेमडोड सूचर तो यहाँ पर यह होगा यह कौन सी बोन है यह ओक्सिपिटल बोन है, कौन सी बोन है यह है, ओक्सिपिटल बोन है, तो इससे कौन सेपरेट कर रहा है, तो इसको कौन सेपरेट कर रहा है, लेम्डोइल सुचर इसको सेपरेट कर रहा है, तो चलते हैं पर नाच्स कुश्चन की तरफ, मैं आपको इसका दिखा देता हूं, च ठीक है और यह सुचर है इसे कहते हैं पन कोरोनल सुचर कहते हैं और यह जो दोनों बोन है यह क्या है यह दोनों बोन है इनका नाम है पेराइटल बोन क्या नाम इनका पेराइटल बोन है और इनके बीच में जो आपको इस सुचर दिखाए दे रहा होगा इसको कहेंगे पन से तो आपको सुचर समझ में आ गया होगा, चलते हैं अपन नाक्स स्कूर्शन की तरह, विच स्टेटमेंट इज फाल्स, कौन सा स्टेटमेंट फाल्स है, सेजाइजल सुचर इज आलसो नोन वाज लॉंगिटूटिटनल सुचर, सेजाइजल सुचर लाइस बिट्विन टू पेराइटल सुचर, तब कौरोणल सुचर लाइस बिट्विन टू पेराइटल एंड ओक्सिपिटल बोन, फ्रंटल सुचर लाइस बिट्विन टू फ्रंटल बोन, तो यहां पर करेक्ट अंसर क्या रहेगा अपना, यहां पर जो क की तो यहाँ पर अपना जो सूचर हो जाता है और यह फ्रेंटल सूचर होता है तो यहाँ पर सेजाइटल सूचर का है longitudinal है यह itis के बाद में लाइस बीट्विन टू पराइटल बॉन देखो दो पराइटल मों के बीच में क्या है ये से जाए तो सूचर है इसके बाद में फ्रेंटल सूचर lies between two frontal bones जो फ्रेंटल सूचर होता है इदे को दो फ्रेंटल बोन के बीच में लाई से लेकिन ये अपना correct नहीं है यह पर पूचता false तो इसलिए अपना c वाला सही answer होगा चलते पर next question की तरब, the suture that form anterior fontanel R, यानि कि anterior fontanel कौन से suture से बनता है, सेजाइटल suture anteriorly and lamdoidal suture either side, frontal suture anteriorly and posteriorly lamdoidal and coronal on either side, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पुछाता है, कि जो frontal fontanel है, वह किसे बनता है, ठेक है, यानि कि frontal該 fontanel, अब आपको भी बता दूँहो में देखो, यह क्यों हो यह इंटीर में, इस critical artistic come colonial, यह तो हो एपना frontal suture, frontal suture, और ःदोनों साइट में क्यों हो गया, coronal suture, और posterior में क्यों हो गया, आपना सेजाइटल सूचछर मी पहता है इसमें कि देखो यहां पर क्या हो गया दोने साइट में हो गया अपने सूचर सैजाइटल सूचर चाथा ख्लेता है इन होन बिंग जो फॉर्ट्र यह पीछे का फॉन तानल है वो कौन-कौन से सुचर से बनता है सेजाइटल सुचर एंटिरियरली एंड लेम्डोइडल सुचर और आइधर साइड प्रेंटल सुचर एंटिरियरली पोस्टिरियर लेम्डोइडल एंड कोरोनल सुचर और आइधर साइड frontal suture anteriorly and lamdoidal suture on either side frontal, anteriorly, sagital, posteriorly and coronal suture either side तो यहाँ पर correct answer क्या रहेगा देखो यहाँ पर जो correct answer रहेगा वो रहेगा अपना यहाँ पर कौन सा रहेगा यहाँ पर यहाँ पर रहेगा अपना देखो यहाँ पर correct answer क्या रहेगा अपना correct answer है वो है पहला वाला दिंव इसके क्या है पहले वाले में बात करें पन तो यहां पर क्यूश्यटिक में किया पूचआ करें देखो यहां पहरें पूर्ण लेम्ड्डोडल सुचर और यहां पो गया फ्रेंटल सुचर तो यह posterior हमारा फॉंटडणील होता है तो यहां पर correct answer रहेगा अपना वाला correct answer रहेगा वह रहेगा पहला जिसंकि मैंने आपको बदायाता दाइग्राम पे जिसंए जैसे कि यहाँ पर आगर बात करें पर तो यह posterior fontanel होता है, ठीक है, posterior fontanel, तो आप देख सकते हैं, यह sagittal suture enterium हो गया, sagittal suture हो गया, इसके बाद में यह lamdoidal suture हो गया, दोनों side है, तो अपना यहाँ पर correct answer रहेगा, वो रहेगा, अपना A वाला, चलते हैं अपन, nice question की तरह, sub-occipitobragmatic diameter of fetal skull age, यह काफी important question है, कहीं बार exam में पूछा जा चुका है, sub-occipitobragmatic diameter, तो sub-occipitobragmatic diameter कितना होता है, 9.5 cm, 10 cm, 11.5 cm, 14 cm, तो correct answer क्या रहेगा इसका अपना, इसका correct answer है, 9.5 cm, तिएपो, sub, sub, आपको यह दो-दीर word में, मैं मैं आपको दो चीजद करें मैं, आपको समझे ज Вотरो, ताकि आपका कभी confused नहों, sub, sub का मतलब क्या होता है, sub का मतलब क्या होता है, नीचा यहां पर आज मैं बता हुआ नीचा नीचा का मतलब लोवर ठीक है सब का मतलब हम यहां से लोवर से रहेंगे ठीक है सब का मतलब क्या है लोवर इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर आप जैसे जानते हो ना वैसे ही सब का मतलब लोवर होता है तो मैं आपको अब यहां हर चीज के बारे में आपको समझाने वाला हूँ बात करें था है पर यहाँ पर ब्रेगमेटिक डायमेटर कौन सा सब ओक्सिपिटो ब्रेगमेटिक तो आपको भी बता दो दब ओक्सिपिटल बोन तो क्या होगी एकदम मेरे आप देख से सब ओक्सिपिटल में कि नीचा होगया तो यह यहाँ सिक और यहां पर याशं को अनुछ कि देखो यह पर बात करें देखो यहां पर आप आप समझ लीजी यहाँ पर मैं समझा जाता हूँ देखो यह यहां पर तो गये अपना oxypital bone क्या होगी यह oxypital पिटल bone ठीक है यह तो गये अपनी oxypital bone होगी यह होगी अपनी कौनसी frontal bone होगी ठीक और ठीक है यह और यह दोनों side में ओर parital bone देखो यहाँ पुछा था, क्या पूछ था, अपना Oxiped ao pragmatic diameter तो उख्थे को यह occipit to यह हो गया, अब हम बात करें किसकी सब occipit to तो सब occipit to occipit से क्या हो गया ऐनी occipit al bonnes से क्या हो गया, नीचे हो गया तो यह यहां से यहां से यहां से यहां तक का, यह ब्रेक मा हो गया, यहां से यहां तक का जो diameter है, यह होता है, कितना होता है, 9.5 cm, तो आप इसको ध्यान में रख लीजिएगा, पूरे को, बाकी और भी question आएंगे ऐसे, तो चलते हैं अपन, next question की तरफ, sub-occipito frontal diameter of human fetal skull is about, टेके, question में पूछा है, sub-occipito frontal diameter of human fetal skull, तो अभी मैंने आपको बताया था, sub-यानी नीचे से, और यहां से frontal का, यह diameter कितना होता है, 9.5 cm, 10 cm, 11.5 cm, 14 cm, तो यहां पर correct answer क्या रहेगा, यहां पर correct answer है, वो है, क्या रहेगा यहां पर, 10 cm, देखो, मैंने अभी आपको बताया था, कि जो fetal skull होता है, मैं आपको इसे diagrammatic तरीके से हर बार बता दूंगा, यह fetal skull है, यह fetal skull है, यह आपकी यहां पर आईए, तो यह आपको ओगया, occipit bone, occipit हो गया, बात करें देखोंगे सब occipito, तो यह सब occipito से यह frontal diameter, यह होता है, 10 cm, ठेके कितना होता है, 10 cm, नाच्ट बात करें देखोंगे, इन human fetal skull, occipito frontal diameter कितना होता है, 9.5 cm 10 cm 11.5 cm 14 cm तो कितना होता है हम आपर करेक्ट आंसर क्या है यहां पर करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा आपना है आपर 11.5 cm मैं आपको दिखा दें हम यहां पर बात किया था मेरे अभी बताई थ्यापको यहां पर पूछाए ऑकसिपितो frontal, तो occipital frontal की बात करें पर, तो occipital frontal डायामेटर की अगर बात करेंपर, तो occipital frontal जो diameter है, यह तो यह occipital bone होगी, कौन ही ओक्सी bit bone होगी, यानी occipital होगी, ठेक, और यहां पर होगे frontal, पहले हमें क्या पूछ था अपने, sub occipito तो हम यहां से यह यहां तक रहो diameter है यह कितना होता है? यह होता है 11.5 cm कितना होता है? 11.5 cm होता है चलता है next question की तरब in fetal skull mental vertical diameter about यहां पर question में पुछा है mental vertical mental को मतलब जानते हो आप यह अपनी यहां पर होदी है थोड़ी जो होती है mental vertical यहां से लेकर यहां तक का diameter कितना होता है? 9.5 cm 10 cm 11.5 cm 14 cm तो कितना होता mental vertical diameter इसका correct answer क्या रहेगा? इसका जो correct answer है हो है 14 cm देखो, body यानि fetal skull का सबसे बड़ा diameter होता है वो कौन सा होता है? mental vertical कई बार आपसे question यह भी पूचे जा सकता है कि fetal skull का जो सबसे बड़ा diameter होता है वो mental vertical होता है मैं आपको यहां पर diagrammatic तरीके पर दिखा देता हूँ जैसे कि यह fetal skull हो गया fetal skull हो गया यह fetal skull हो गया यह ठेक? तो यहां पर आपको यह chin है यहां से mental और यह vertical तो यह जो diameter होता है ठीके? इसे कहते है पर mental vertical diameter और यह होता है 14 cm long कितना होता है? 14 cm long होता है in human fetal skull between the center of pragma to nape of the neck eastern edge ठीके? यहां पर पूचा है कि जो fetal skull है उसका जो कहां से center of pragma यहां से लेकर nape यहां से लेकर यहां तक की जो line होती है उससे क्या कहेंगे हम? यहां सक्षे जो diameter होता है यहां सक्षे लेकर nape यहां पर तो इससे क्या कहेंगे? sub-occipitobragmatic sub-occipitobragmatic sub-occipitob frontal mento vertical तो मैंने आपको यह भी बताया था यहां क्या ओक्सिपिटल बोन है और इसके नीचे आएगा तो उससे क्या कहेंगे? sub-occipitob और यहां से यहां तक जा रहा है तो क्या कहेंगे उससे अपन? sub-occipitobragmatic diameter क्या कहेंगे उससे अपन? sub-occipitobragmatic जो कि अभी मैंने आपको diagram में दिखाया था उससे क्या कहेंगे उससे क्या कहेंगे अपन? sub-occipitobragmatic diameter यह होता है वो ठीक है? sub-occipitobragmatic diameter तो यहां पर correct answer होगा sub-occipitobragmatic बात कहेंगे अपन next question की in human fetal skull distance between the center of pragma to the junction of floor the mouth and neck stern edge ठीक है? question में पूछाए कि यहां पर जो breakma से लेकर जो floor of mouth होता है उसके बीच की distance को क्या कहते है? एक तरह से में यहां पर यह breakma है और breakma यहां से लेकर यह यहां तक की यह floor floor का मतलब नीचे वाला उससे क्या कहेंगे? अब आपको मैंने बता था यह तो mento हो गया तो यह क्या हो गया? सब हो गया ठीक है? क्योंकि नीचे हो गया ना इससे mento से नीचे तो उससे क्या कहेंगे अपन? सब-occipitobragmatic सब-mento-bragmatic सब-occipitopfrontal mento-vertical तो अभी मैंने बताया था आपको यह mento-mentum है और इससे नीचे इससे क्या कहेंगे? सब-mento और यहाँ पर चलेंगे यहाँ से यहाँ तक तो सब-mento-bragmatic तो यहाँ पर correct answer रहेगा अपने यहाँ पर सब-mento-bragmatic next बत करेंपन इन human fetal skull highest diameter जो कि मैंने आपको बताया था भी human fetal skull में highest diameter कौन सा होता है? सब-occipitobragmatic सब-mento-bragmatic सब-occipitob frontal mento-vertical तो highest diameter कौन सा होता है? कौन सा होता है highest diameter? यहाँ पर correct answer करेंगा highest diameter होता है वो होता अपना mento-vertical जो कि मैंने आपको बताया था यहाँ से लेकर यहाँ तक का mento यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो diameter होता है उस सब से ज़्यादा डायमेटर होता है, कितना होता है, 14 सेमी होता है, चलते हैं दाइस्ट कुश्छन की तब, इन हुमन, फीटल स्कल, डिस्टेज बिट्विन, हाइस्ट पॉइंट ऑफ दे सेजिटल सूचर, तु मिड़ पॉइंट ऑफ दे, तु मीड़ पॉइंट ऑफ दे, इस टर्म एग, ठीक है, तु मिड़ पॉइंट ऑफ दे, इस टर्म एग, यहांपर जौ जो, कुश्छन है, थोड़ा साई, इसमें कुश्छन में, गल्ती हो गया है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, यहां पर क्या पूछा है, यहां पर जो जो कुछन में पूचयता है, यहां पर कुछन में मैं आपको आदता हूं की having point of the Sagittalolas यहां पर मैंटम की बात है, यहां पर midpoint of momentum की बात है तो यहां से लेकर यहां तक का howiest point होता है उसे कहता है अपर mental vertical तो उसे कहेंगे mental vertical क्या कहेंगे उसे अपर mental vertical फॉड़ा एक question में Mr.皮 तो यहां पर इस question का यहां पर जो correct answer वहेगा mental vertical रहेगा next time पर इस question को तो हम correct करवा देंगे आपसे, यहां पर question में पूछा है, कि जो area है, इस fetal skull का, anterior है किससे, ब्रेगमा से हैं, और coronal suture से हैं, और posterior है किससे, lamdoise है, lamdoidal suture है, तो उसे क्या कहेंगे, vertex, bridge, bro, face, तो क्या कहेंगे इसे, काप important question है, बहुत math question है, तो इसे क्या कहेंगे अपन, इसे कहेंगे अपन, vertex, क्या कहेंगे इसे अपन, vertex, तो अपन vertex का मतलब क्या होता है, कि यह जो हमरा skull, जब विजाईना के अंदर, जब delivery होती है, तो इसकल आता है, इसकल में क्या है, anterior ली क्या होना चाहिए, anterior जो हम बात करते हैं, anterior जो होता चाहिए, वो है अपना, ब्रेगमा, ठीक है, तो यह जो, यह आता है, तो इसे कहते हैं, अपन क्या कहते हैं, इसे, vertex कहते हैं, बटक्स आते हैं और ब्रो में क्या आता है फेस आता है ब्रो में क्या होता है यानि कि ब्रो के अंदर यह सबसे पहले यह आती है आई ब्रोस और बात करें फेस की तो पूरा फेस आता है तो यहां पर कहेंगे इसे अपन वाटक्स कहेंगे बात करें एक्स यह कापी important question है जो दो parietal bone की बीच में जो suture होता है उसे क्या कहते है अपन sagittal suture, coronal suture, frontal suture, lamdoidal suture तो क्या कहते है इसे है अपन इसे कहते है अपन क्या कहते है इसे है अपन sagittal suture तो यहाँ पर correct answer है sagittal suture है, देखो यहाँ पर बात किया है दो parietal bone की बीच में तो दो parietal bone की बीच में आपको देख सकते हैं यहाँ पर, दो parietal bone की बीच में यह parietal bone है, यह parietal bone है तो इनके बीच में कौन सा है sagittal suture है, कौन सा है इसके बीच में sagittal suture है और यहां पर इन डायमेटर को पूछे जाता है BPD BPD मैं बता देता हूँ आपको इसे कहते हैं पर BPD का मतलब होता Biparital Diameter और यह यह जो दो parital bone के बीच का जो diameter होता उसे कहते हैं पर यह होता 9.5 cm का यह एक्जाम में पूछा जा चुका है चलते हैं next question के तरफ the suture found between parital bone and frontal bone on either side is known as यानि कि वो suture जो तो parital bone के बीच में parital bone और frontal bone के बीच में पाया जाता है दोनों साइट उसे क्या कहते हैं पर तो यह sagital suture, coronal suture, lamdoidal suture, frontal suture तो उसे क्या कहते हैं पर यहां पर correct answer क्या रहेगा अपना यहां पर correct answer रहुआ है, coronal suture देखो, यहां पर question में पूचा था, मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ कि देखो, यह तो मेरी frontal bone हो गई और frontal bone के बीच में, यह यहां पर जो suture है यह frontal bone और यह parital bone ठेके, frontal bone और parital bone इन दोनों के बीच में जो suture होता है उसे कहते हैं, coronal suture तो यहां पर भी यही पूचा है मैं आपको यहां पर दिखा रहता हूँ जिसे, देखो, आप देख सकते हैं, यहां पर तो यह यहां पर यही पूचा है देखो, यह यहां पर यही पूचा है उसे क्या कहते हैं? उसे किस नाम से जानते हैं? Sagittal Suture, Coronal Suture, Frontal Suture, Lam Kaitoidal Suture, तो उसे क्या कहते हैं? यहाँ पे Correct answer क्या होगा? यहाँ पे Correct answer है, Sagittal Suture, जो Logitudinal Suture है, उसे Sagittal Suture के नाम से जानते हैं. तो थेंक्यू दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा ताकि हम आपके लिए ऐसे वीडियोज को बनाते रहें तब तक के लिए थेंक्यू मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए झाल झाल